कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं किया था मैंने इस मूवी से। जब मैंने इसका ट्रेलर देखा था तो मुझे ब्लड शॉट मूवी की याद आ गई थी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा outside the wire movie के बारे में। इसे Netflix पर रिलीज किया गया। चलो अब इसकी कहानी के बारे में बात कर लेते हैं ताकि आप लोगों को इसकी कहानी समझने में आसानी हो और आप डिसाइड कर पाओ कि क्या गलत है और क्या सही है। एक ड्रोन पायलट होता है जिसका नाम होता है हाप। अब इस इंसान की दिक्कत ये होती है कि ये ऑर्डर नहीं मानता और ऑर्डर ना मानने की वजह से इसको एक वॉर जोन के इलाके में भेज दिया जाता है। अमेरिका का एक सिपाही होता है, इसको वॉर जोन के इलाके में भेज दिया जाता है जहां पर ये फील्ड में जाकर काम करेगा, जहां पर जंग चल रही है, आतंकी बैठे हैं, तो वहां पर जाके काम करेगा कैप्टन Leo के अंडर में। कैप्टन Leo एक एंड्रॉइड है, ओके, इसे ऐसे समझो ये एक साइबोर्ग है। साइबोर्ग मतलब कि एक आधुनिक मशीन है, टर्मिनेटर कह सकते हो, टर्मिनेटर से भी एडवांस है, मतलब मशीन से बहुत ज्यादा है लेकिन इंसान नहीं है, लेकिन इंसान से कम भी नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि ये इंसान के जज्बात को समझ सकता है कि इंसान कैसा फील करता है, वो सही गलत का फैसला ले सकता है, वो मतलब उनके अंदर डिफ्रेंशिएट कर सकता है। लेकिन बात ये उठती है, सबसे बड़ा सवाल यही कि कितना डिफ्रेंशिएट कर सकता है ये। कैप्टन Leo के लिए जो चीज गलत है शायद वो इंसान के लिए सही है। वैसे देखा जाए तो सब देखने का नजरिया है, कौन किसी चीज को कैसे देखते हैं। खैर छोड़ो, मैं आप लोगों को ज्यादा पजल नहीं करूंगा, सीधा फोकस करते हैं इसकी कहानी के ऊपर। एक विक्टर नाम का एक आदमी होता है जो रशिया का है। अब उसे न्यूक्लियर वेपन का पता चल चुका होता है कि कहां पर रशिया में न्यूक्लियर वेपन छुपे हुए हैं, तो वो एक तरीके से पूरी दुनिया के ऊपर न्यूक्लियर अटैक करने वाला है। और इस विक्टर को रोकने के लिए जिम्मेदारी जो दी जाती है वो कैप्टन Leo को दी जाती है और साथ ही अपॉइंट किया जाता है लेफ्टिनेंट Harp को। तो अब मूवी में प्रॉब्लम ये स्टार्ट होती है कि कौन क्या कहना चाहता है, किसी का क्या मकसद है, ये चीजें जो है ये मूवी अच्छे से समझा नहीं पाई। अब अगर इससे ज्यादा मैं कुछ बताऊंगा तो एक तरीके से आप लोगों को स्पॉइलर मिल जाएगा। देखने वाली बात यह है कि न्यूक्लियर अटैक को रोका कैसे जाता है और सबसे इंपॉर्टेंट उसको करता कौन है। इन सब चीजों के लिए तो आप लोगों को ये मूवी देखनी पड़ेगी। अब देखो यार, इसमें कुछ सस्पेंस भी है जो हमने सोचे नहीं थे, एक्सपेक्ट बिल्कुल भी नहीं किए थे, वो है इसके अंदर। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो बावजूद उन सस्पेंस के जो हमने नहीं सोचे थे वो उतने हैरान नहीं कर पाते हैं। जो इसकी कहानी है वो इतनी वीक है कि हमें इससे अट्रैक्ट मतलब अट्रैक्शन नहीं हो पाता है। और इसमें जो कॉन्सेप्ट इन्होंने यूज किया साइबोर्ग का, मतलब इतना एडवांस टेक्नोलॉजी इन्होंने यूज की, और जो इसकी मेन यूएसपी मैं कहूंगा, मेन स्ट्रेंथ इसकी एक्शन रही इस मूवी की, वो इतनी वीक है। इसमें एक्शन तो है लेकिन वो कोई नए एक्शन नहीं है, हमने बहुत पहले देखे हुए हैं, कहानी इतनी अच्छी नहीं है और ऊपर से कहानी इतनी पजल है इसके अंदर कि हमें ये समझ में नहीं आ पाती कि कौन क्या कहने की कोशिश कर रहा है। चाहते तो इसको इजी करके भी हमको समझाया जा सकता था। और जो साइबोर्ग का जो इन्होंने कॉन्सेप्ट लिया उसमें एक्शन अच्छे से डाल सकते थे, बहुत अच्छे से उसका यूज कर सकते थे, लेकिन कहूंगा कि उन्होंने उस चीज को भी वेस्ट कर दिया। थोड़े बहुत एक्शन है लेकिन वो रिपीटेड एक्शन है, हमने बहुत बार मूवीज में वैसे एक्शन देख रखे होते हैं। और अब बात करूं इसकी एंडिंग की, देखो यार एंडिंग कोई इतनी ज्यादा सेटिस्फाई नहीं लगी मुझे, हम उसे हजम नहीं कर पाएंगे। मतलब हजम करने का मतलब, मतलब फिर वही बात आती है, अगर थोड़ा सा भी आप लोगों को हिंट दे दिया तो वो सस्पेंस खराब हो जाएगा।
मतलब वो इंटरेस्ट आप लोगों का नहीं बन पाएगा जो मैं चाहता हूं कि वो चीज़ खराब ना हो अगर आप देखने की सोच रहे हैं। लेकिन इतनी सारी कमियों के बावजूद एक छोटी सी खुशखबरी ये है कि ये आप लोगों को हिंदी में डब मिल जाएगी। हिंदी में डब मैं कहूँ कि यार हाँ काफ़ी अच्छी डबिंग की है। मैं काफ़ी टाइम से नोटिस कर रहा हूँ कि जो डबिंग हो रही है वो हिंदी में काफ़ी डिसेंट हो रही है। कोई मतलब बेवकूफ़ से वो बॉलीवुड का रेफरेंस नहीं दिया जाता, वो बॉलीवुड वाले वो गाने या फिर वो बॉलीवुड वाले कोई नाम, ये इन सब चीज़ों से छुटकारा मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छी एक डबिंग मुझे लगी और इस मूवी को मैं देना चाहूँगा फोर आउट ऑफ टेन स्टार। अगर आप लोगों ने ये मूवी देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी तो मैं ये कहूँगा कि यार कोई कहानी में कुछ ज़्यादा नयापन नहीं है, एक्शन कुछ ज़्यादा नहीं है, कहानी पजल करती है, और क्योंकि इसमें कुछ एक ऐसी बातें की गई हैं वो उसको इतना पजल कर देता है स्टोरी को, वो हमें समझ नहीं आ पाता। आ, मैं कह रहा हूं कि अगर चाहते तो इसको इजी तरीके से भी वो चीज़ कही जा सकती थी, कौन क्या कहना चाह रहा है और उसके मायने में उसके नजरिए मतलब कोई, कोई इंसान किस चीज़ को कैसे देख रहा है। छोड़ो छोड़ो छोड़ो, मैं आप लोगों को इसमें और ज़्यादा पजल नहीं करूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।